Hello everyone, welcome back to my YouTube channel तो बच्चों, आज हम करेंगे Class 8 का Chapter 2 Linear Equation in 1 Variable की Exercise 2.2 इसे पहली वाली वीडियो में हमने Exercise 2.1 कवर की थी अगर अभी तक आपने नहीं रेखिये हैं तो आप मेरी चैनल ये इस वीडियो की Description पर जाकर देख सकते हैं चलो, start करते हैं हमारा First Question है Solve the following linear equation तो हमें इन following linear equations को Solve करना है तो इसका First Question है X by 2 minus 1 by 5 is equal to X by 3 plus 1 by 4 तो सबसे पहले हम क्या करेंगे इस Question में ये भी हमारी एक X वाली तरम है और ये भी एक X वाली तरम है तो इस X वाली तरम को हम राइट हैंड साइड लेके जाएंगे और इस numerical वाली तरम को हम लेफ़ एंड साइड लेके जाएंगे तो ये हमारा हो जाएगा X by 2 ये यह यहाँ positive में है यहाँ जाएगी तो negative में हो जाएगी तो यह जाएगा minus X by 3 is equal to 1 by 4 ये यहाँ negative में है राइट हैंड साइगे तो positive में हो जाएगी तो हो जाएगा plus 1 by 5 तो अब हम क्या करेंगे हम LCM ले लेंगे तो यहाँ हमारा LCM होगा 2, 3 is a 6 6, 2 की टेबल में आता है 3 times 3 into X 3X minus 6, 3 की टेबल में आता है 2 times 2 into X 2X is equal to 4 into 5 20 24 की टेबल में आता है 5 times 5 into 1 5 plus 25 की टेबल में आता है 4 times 4 into 1 ये जाएगा 4 अब ही से हम cross multiply कर लेंगे तो ये हो जाएगा हमारा 20 into 3X minus 2X is equal to 6 into 5 plus 4 6 into 5 plus 4 2 into 3X ये जाएगा हमारा 60X minus 20 into 2X ये जाएगा हमारा 40X is equal to 6 into 5 30 plus 6 into 4 24 60X minus 40X ये हो जाएगा 20X is equal to 30 plus 24 ये हो जाएगा 54 फिसे हमारा फिसे हमारा फिसे टेबल से कट करेंगे तो ये हमारा आजाएगा 27 ताइम्स n 20 हमारा आजाएगा 10 times तो x की value होगे ही हमारी 27 by 10 यह हमारा final answer होगे next है n by 2 minus 3 n by 4 plus 5 n by 6 is equal to 21 तो सबसे पहले हम यहाँ LCM ले लेंगे तो हमारा LCM हो जाएगा 12 12 2 की table में आता है 6 times 6 into n यह जाएगा 6 n minus 12 4 की table में आता है 3 times 3 3 is a 9 n plus 12 6 की table में आता है 2 times 2 into 5 is equal to 10 n is equal to हमारा 21 यहाँ 6 n positive में है और यहाँ 10 n positive में है तो यह add हो जाएगे तो हो जाएगा 16 n minus 9 n upon 12 is equal to 21 तो 16 n minus 9 n यह हो जाएगा हमारा 7 n upon 12 is equal to 21 इसके upon में 1 लेके हम इसे cross multiply कर देंगे तो यह हो जाएगा 7 n is equal to 12 into 21 यह होता है हमारा 252 7 यहां multiply में है यहाँ जाएगा तो divide में हो जाएगा तो n is equal to आजाएगा 252 divided by 7 तो जब हम इसे 7 से cancel करेंगे तो हमारा answer आजाएगा 36 तो इसी के साथ हमारी n की value आ गई 36 थर्ड है x plus 7 minus 8 x upon 3 is equal to 17 upon 6 minus 5 x upon 2 तो यह हमारी x वारी term है इसे हम left hand side ले जाएगे तो हो जाएगा x plus 7 minus 8 x upon 3 यहां minus में है तो यहां के positive हो जाएगी positive 5 x upon 2 is equal to 17 upon 6 यह यहां हमारा positive में है इस side जाएगा तो negative में हो जाएगा तो यह जाएगा x minus 8 x upon 3 plus 5 x upon 2 is equal to 17 upon 6 positive में है यहां जाएगा तो negative में 7 अब यहां इसके upon में 1 लेके LCM दे लेंगे तो इसका LCM होगा हमारा 6 6 1 की table में आता है 6 times 6 into x 6 x minus 6 3 की table में आता है 2 times 2 into 8 यह होगा हमारा minus 16 x plus 6 2 की table में आता है 3 times 3 into 5 x यह होगा 15 x is equal to यहां हमारा LCM होगा 6 6 6 6 की table में 1 time तो 1 into 17 17 minus 6 यहां 1 ले लेंगे 6 1 की table में आता है 6 times 6 into 7 minus 42 तो यह हो जाएगा हमारा यह हमारा positive में है 6 x और 15 x भी हमारा positive में है जब हम इसे add करेंगे तो यह हो जाएगा 21 x minus 16 x upon 6 is equal to minus 25 upon 6 17 minus 42 फिर हो जाएगा हमारा 5 x upon 6 is equal to minus 25 upon 6 इसे हम cross multiply कर लेंगे तो यह हो जाएगा 6 into 5 x यह हो जाएगा 30 x is equal to 6 into minus 25 तो यह हो जाएगा minus 150 तो यहां 30 multiplier में है वहाँ जाके divide में हो जाएगा तो x is equal to minus 150 upon 30 इसे हम 0 से 0 cancel होगा 3 की table में 15 आता है 5 times तो हमारा x is equal to minus 5 आगिया next है x minus 5 upon 3 is equal to x minus 3 upon 5 तो इसे हम cross multiply करेंगे तो यह हो जाएगा 5 into x minus 5 is equal to 3 into x minus 3 तो जाएगा 5 into x 5x minus 5 into 5 25 is equal to 3 into x 3x 5 into 3 यह हो जाएगा हमारा sorry 3 into 5 यह हो जाएगा 3 into 3 यह हो जाएगा minus 9 तो यह जाएगा यहां 3x positive में है यहां जाएगा तो negative में तो यह जाएगा 5x minus 3x is equal to minus 9 यह हो जाएगा 5x minus 3x यह हो जाएगा 2x is equal to minus 9 plus 25 plus minus minus sign ग्रेट है यह हो जाएगा 16 तो 2 यह हो जाएगा तो दिवाइट में हो जाएगा 16 upon 2 तो x की value आगी हमारी 8 5th है 3t minus 2 upon 4 minus 2t plus 3 upon 3 is equal to 2 by 3 minus t तो यह t यहां negative में है यहां जाएगा तो positive में हो जाएगा तो यह जाएगा इसके upon में 1 ले लेते हैं s क्यूंकि हमें lcm लेने के लिए simple होगा तो x is equal to 2 by 3 अब यहां हमारा lcm लेंगे जो सब की table में आता है तो हम lcm लेंगे 12 12, 4 की table में आता है 3 times तो यह हो जाएगा 3 into यह bracket में लिख लेंगे 3t minus 2 क्योंकि अभी इसे हम into करेंगे 12, 3 की table माता 4 times तो हो जाएगा minus 4 into 2t plus 3 12, 1 की table माता 12 by 12 into t हो जाएगा plus 12t is equal to 2 by 3 अभी होगा 3 into 3t हो जाएगा 90 minus 3 to the 6 minus 4 to the 80 minus 4, 3 is a 12 plus 12t upon 12 is equal to 2 by 3 तो 90 यहां positive में, 12t हो जाएगा 21t minus 6 minus 12 जाएगा minus 18 13 minus 8t upon 12 is equal to 2 by 3 तो अभी हम जाएगा 21t minus 8t तो हो जाएगा 13t minus 18 upon 12 is equal to 2 by 3 cross multiply करेंगे तो जाएगा 3 into 13t minus 18 12 into 2 is equal to 24 3 into 13 जाएगा 39t minus 3 into 18 जाएगा 54 is equal to 24 हो जाएगा 39t is equal to 54 negative में है, right hand size जाएगा तो positive में हो जाएगा 24 plus 54 तो हो जाएगा 39t is equal to 24 plus 54, 78 तो यहां 39 multiply में है नीचे जाएगा तो divide में हो जाएगा तो 3t is equal to 78 by 39 39 to the 78 तो हमारा t is equal to 2 answer होगा 6th question है हमारा m minus m minus 1 upon 2 is equal to 1 minus m minus 2 upon 3 तो सबसे पहले यह m वाल अटम यहां right hand side में negative में है तो इस size जाएगा तो positive में हो जाएगा तो यह जाएगा m minus m minus 1 upon 2 plus m minus 2 upon 3 is equal to 1 अब यहां upon में 1 लेके हम इसका LCM ले ले लेंगे जो हमारा आएगा 6 तो 1 की table में 6 आता है 6 times तो 6 into m यह जाएगा 6 m minus 2 की table में 6 आता है 3 times हो जाएगा 3 into m minus 1 plus 3 6 की table में 3 3 की table में 6 आता है 2 times तो हो जाएगा 2 m 2 into m minus 2 is equal to 1 तो अब हो जाएगा 6 m minus 3 into m 3 m minus minus plus 3 into 1 plus 3 plus 2 into m 2 m minus 2 into 2 4 is equal to 1 upon 6 तो इस 6 m और 2 m positive में है तो हो जाएगा हमारा 8 m minus 3 m minus 4 plus 3 हो जाएगा minus 1 upon 6 is equal to 1 तो हो जाएगा 8 minus 3 हो जाएगा 5 m minus 1 upon 6 is equal to 1 इसे cross multiply कर दिंगे इसके upon में 1 लेके तो हो जाएगा 5 m minus 1 is equal to 6 यह 1 यहां negative में है right hand side जाएगा तो positive में हो जाएगा तो हो जाएगा 5 m is equal to 6 plus 1 क्योंकि यहां negative में था side जाएगा तो positive में हो जाएगा तो यह हो जाएगा 5 m is equal to 7 तो m is equal to आगे हमारा 7 by 5 यह हमारा answer हो के second question है simplify and solve the following linear equation हमें simplify करना है and then solve करना है following linear equation को तो first है हमारा 3 bracket t minus 3 is equal to 5 bracket 2 t plus 1 तो सबसे पहले हम इसे simplify करेंगे तो 3 into t यह हो जाएगा हमारा 3 t minus 3 into 3 9 is equal to 5 into 2 t यह जाएगा 10 5 to the 10 t plus 5 into 1 यह जाएगा 5 अब यह 10 यहां positive में है इस side जाएगा तो negative में हो जाएगा तो यह हो जाएगा 3 t minus 10 t is equal to 5 9 यह positive में है negative में है यहां जाएगा तो positive में हो जाएगा तो यह जाएगा 3 t minus 10 t यह हो जाएगा हमारा minus 7 t is equal to 5 plus 9 यह तो है हमारा 14 तो t is equal to 14 minus उपर आजाएगा minus 7 तो t is equal to कितना आगे हमारा यह 2 से cancel हो जाएगा 2 times तो हमारा t आगा minus 2 8 है 15 bracket y minus 4 और minus 2 bracket y minus 9 plus 5 bracket y plus 6 is equal to 0 तो सबसे पहले हम इसे simplify करेंगे तो यह हो जाएगा 15 into y 15 y minus 15 into 4 60 minus 2 into y 2 y minus 2 into minus 9 यह हो जाएगा हमारा plus 18 plus 5 into y 5 y plus 5 into 6 30 is equal to 0 तो अभी हमारा जो जो पॉजितिव टाम है 15 y और 5 y यह हो जाएगा हमारा 20 y minus 60 minus 2 y plus 18 plus 30 हो जाएगा 48 is equal to 0 तो यह हमारा हो जाएगा 20 y minus 2 y यह हो जाएगा हमारा 18 y minus 60 minus 48 यह हो जाएगा 12 is equal to 0 तो जो जाएगा हमारा 18 y is equal to यह हो जाएगा 12 y is equal to 12 by 18 2 की टेबल से हो जाएगा 6 on 9 times and 3 की टेबल से हो जाएगा 2 upon 3 तो y is equal to 2 upon 3 यह हमारा answer हो जाएगा minus 11 यह हो जाएगा plus 22 is equal to 4 into 8 z यह हो जाएगा 32 z minus 4 into 13 यह हो जाएगा 52 minus 17 as it is आजाएगा तो अब यह 32 यह positive में है यह जाएगा तो negative में हो जाएगा 15 z minus 21 minus 18 z plus 22 minus 32 z is equal to minus 52 minus 17 तो यह 15 z और हमारा 18 z हो जाएगा minus 3 z minus 3 z minus 32 z हो जाएगा minus 35 z यह हो जाएगा तो यह हो जाएगा तो यह हो जाएगा हमारा minus 69 minus 1 तो यह जाएगा minus 35 z is equal to minus 70 तो z 35 यह हो जाएगा तो यह हो जाएगा तो यह हो जाएगा तो यह हो जाएगा 70 by 35 यह भी minus का तो minus minus cancel हो जाएगे तो z is equal to हो जाएगा हमारा 35 to the 70 तो यह हो जाएगा z is equal to 2 हमारा यह हो जाएगा 10th and the last question is success का 0.25 bracket 4f minus 3 is equal to 0.05 bracket 10f minus 9 तो सबसे पहले से simplify करेंगे तो यह जाएगा 0.25 into 4f यह जाएगा 1f minus 0.25 into 3 तो यह जाएगा 0.75 is equal to 0.05 into 10f यह जाएगा 0.5f minus 0.05 into 9 यह जाएगा 0.45 अभी हमारा 1f यह हमारा positive में है यहाएगा तो negative में minus 0.5f is equal to minus 0.45 यह यहाँ negative में है यहाँ जाएगा तो positive में हो जाएगा positive of 0.75 1f minus 0.5f यह हो जाएगा 0.5f is equal to 0 minus 0.45 plus 0.75 यह हमारा plus 0.3 तो f is equal to 0.3 upon 0.5 यहाँ जाएगा तो यह जाएगा 0.5 point से point cancel हो गया तो यह जाएगा हमारा 3 by 5 तो f is equal to आगया हमारा 3 by 5 तो इस exercise का last question था बच्चों अगर आपको पूरी exercise समझ में आई तो आपके लिए hashtag question है जो है हमारा 6m minus 4 bracket 2m minus 3 is equal to 8 इसे solve करकर आप इस question का answer मुझे comment में करेंगे जिसने सबसे पहले इस question का answer मुझे comment में किया उसका नाम में अगली वीडियो पर लूँगी और आप मुझे यह भी पता दी दिए कि इसके बार में कौन सी वीडियो बनाऊ बत्ब किस चैप्टर या किस exercise की वीडियो बनाऊ और तब तक के लिए अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो डू लाइक शेर और सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक्